नमस्कार, सोशल संवाद में आप सभी का स्वागत है। मैं आकाश पोद्दार। जैसा कि आपको पता है कि झारखंड में विधानसभा चुनाव अब जल्द ही है, जहां सभी पार्टी अपने जोरों से तैयार में लगी हुई है। लेकिन आज हम चर्चा करेंगे झारखंड में तीसरे मोर्चे का गठन का। तो इसी विषय पर आज हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ हमारे सहयोगी शशि भूषण जी मौजूद हैं। सर, विधानसभा चुनाव अब नज़दीक है, तो तीसरे मोर्चे का क्या भविष्य है झारखंड में?
सबसे पहला सवाल कि आप विधानसभा चुनाव को लेकर हर पार्टियां अभी अपने स्तर पर तैयारी कर रही हैं। आप देख लीजिए, अगर हम इंडिया आप हम सबसे पहले एनडीए गठबंधन के तरफ देखें तो बीजेपी के लगातार जो केंद्रीय चुनाव प्रभारी हैं वो बैठक ले रहे हैं, बैठकें हो रही हैं। अभी बीस तारीख को अमित शाह यहाँ पर आने वाले हैं, वो भी बैठक लेने वाले हैं। आजसू अपने तरीके से जिला में घूम घूम के सम्मेलन कर रही है, बैठक कर रही है, अपने उम्मीदवारों की दावेदारी मजबूत हो रही है, सुनिश्चित कर रही है। कई जगह उन्होंने औपचारिक तौर से घोषणा कर दिया कि देखिए यहाँ, जिसे आपने देखा कि पिछले सप्ताह जब ईचागढ़ में खासकर जब सुदेश महतो आके बैठक की तो उन्होंने कहा कि देखिए इस बार हरेलाल महतो ही आजसू से यहाँ से चुनाव लड़ेंगे, जबकि वो गठबंधन में है। बीजेपी वहाँ से चुनाव विधानसभा में लड़ी थी। तो इस तरह की तैयारियां अपने स्तर, लेकिन पार्टी स्तर पर चल रही, गठबंधन में सीट बंटवारे की बात अभी नहीं हो रही होती। इस तरीके से इंडिया गठबंधन में देखिए jmm अपना कर रहा है, कांग्रेस अपनी कर रही है, बाकी जो पार्टियां हैं उनके साथ राजद है, माले है, ये तमाम सारी जो पार्टियां वो भी अपने अपने स्तर पर कर रही है। अपनी दावेदारी अभी मजबूत किया जा रहा है घूम घूम कर कि देखिए ये सीट जो है हमारे हिस्से में जाना चाहिए। अब इसी में बात हो रही है कि तीसरे मोर्चे का विकल्प क्या होगा इंडिया और एनडीए के बीच में। देखिए लोकसभा चुनाव में क्या होता है कि लोकसभा चुनाव में गठबंधन करके लड़ना आसान होता है, इसलिए कि वहाँ पर जो क्षेत्रीय पार्टियाँ होती हैं वो ज़्यादा सीटों को लेकर ज़्यादा एग्रेसिव नहीं होती हैं, इसलिए कि उनका जो हित होता है, जो उनके मुद्दे होते हैं वो क्षेत्रीय होते हैं, स्टेट लेवल के होते हैं। लेकिन विधानसभा में वही गठबंधन करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, एक एक सीट को लेकर टकराव होता है और ये आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा। और तीसरा मोर्चा का गठन तब होता है जब दोनों पार्टियों के बीच में से जिनका आप देखिए मन मुताबिक या तो सीट नहीं मिल पाता है या सम्मानजनक जो वो चाहते हैं एक्सपेक्टेशन गठबंधन में उन्हें जगह नहीं मिल पाता है, तो तीसरे मोर्चे का विकल्प बनता है, इस तरीके का होता है। लेकिन इस बार थोड़ी सी हर बार के अलावा यहाँ संभावनाएं बदली हुई है, इसलिए कि इस बार आप देखिए कि सबसे जो एक मजबूत कड़ी जो स्वतंत्रता तरीके से लोकसभा चुनाव में उन्होंने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है, jairammahto को लेकर उन्होंने आठ लोकसभा चुनाव सीट पर लड़ी है और अच्छा खासा कर उन्होंने पहले ही घोषणा कर दिया कि पचास से बावन सीटों के आसपास में मेरा प्रभाव है, उन सीटों पर हम चुनाव लड़ेंगे, अभी अकेले लड़ेंगे।
भारतीय जन मोर्चा आप देख रहे हैं कि जो saryuroy निर्दलीय विधायक हैं, वो उन्होंने अपनी पार्टी गठन की है, वो लगातार एक्टिव हैं, लोगों से मिल रहे हैं। अभी नीतीश कुमार के साथ मिले हैं, उसमें भी बात हो रही है कि जदयू के साथ या जदयू के साथ विलय कर जाएं या उनके साथ गठबंधन करके झारखंड में चुनाव लड़ेंगे। अब उस इसी परिस्थिति में बात होगी कि क्या अगर जदयू के साथ वो चुनाव लड़ेंगे तो बीजेपी, इसलिए कि अभी गठबंधन में है, तो बीजेपी क्या उन्हें, बीजेपी यहाँ झारखंड में जदयू के लिए सीटें छोड़ेगी कि नहीं छोड़ेगी, ये तमाम तरह के सवाल अभी आने वाले समय में या अलग अलग लड़ेंगे। कई बार देखा जाता है कि लोकसभा में गठबंधन है लेकिन विधानसभा में गठबंधन बातें नहीं बड़ी बनती है, तो आप उस राज्यों में अकेले भी चुनाव लड़ते हैं, तो ये भी एक संभावना हो सकती है। तो वैसे परिस्थिति में अगर भाजयुमो saryuroy जी और जदयू अगर एक साथ लड़ती है तो किन किन सीटों पर लड़ेगी, वो बार बार आज के अखबारों में भी घोषणा की है कि हम पच्चीस से तीस तीस सीटों पर चुनाव विधानसभा में लड़ेंगे। तो ये तमाम सारी बातें हो रही है। इसके अलावा और भी अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नेता जो हैं वो प्रभावशाली हैं। अमित महतो अपनी एक पार्टी बनाया है, दिल्ली से वो विधायक रह चुके हैं, पत्नी और वो पति दोनों, उन्होंने पार्टी बनाया है। वो क्या गठबंधन किसी से करेंगे या वो चुनाव अकेले लड़ेंगे? सूर्य सिंह बेसरा का बोले कि हम इक्यासी पर सीट लड़ेंगे, तो ऐसे कई लोग हैं। तो तीसरे मोर्चा का जो है, तीसरा चुनाव तो सभी लोग लड़ेंगे, लेकिन तीसरा मोर्चा बनेगा विकल्प, ये इस पर वही कहीं ना कहीं एक तरीके का प्रश्न अभी चिन्ह है। इसलिए कि ये जितने लोग हैं, क्या तीसरा मोर्चा तभी बनेगा जब चार पांच पार्टियां जो ये टुकड़े टुकड़े में बटे हैं वो सब अगर एक साथ आएंगे तभी वो जाकर इन दो मोर्चों को, इंडिया और एनडीए को टक्कर दे सकते हैं। लेकिन अगर सभी अगर अलग अलग लड़ेंगे तो फिर जो है वो तीसरे मोर्चे का विकल्प बनना बड़ी दिक्कत होगी जब तक एक साथ नहीं है। हालांकि अभी वक्त है, अभी तो शुरुआती बातचीत चल रही है, लेकिन जब गठबंधन की सीट बंटवारों को होगी और ये सारे समय अब नज़दीक आ चुके हैं, जिस तरीके के चुनाव तैयारियां हो रही हैं, इससे एकदम आ, लग रहा है कि भाई सितंबर के लास्ट लास्ट तक घोषणाएं हो जाएगी। और जो आ, hemantsoren और की पार्टी संभावना जता रही है कि चुनाव समय से पहले कराने के लिए इलेक्शन कमीशन जो है तत्पर है, तो वो संभावना दिख रहा है कि जिस तरीके से बीजेपी खासकर राष्ट्रीय पार्टी तैयारी कर रही है, बाकी पार्टियां तैयारी कर रही हैं, लेकिन अभी इंडिया गठबंधन में उस तरीके का तेज़ी का तैयारी नहीं दिख रही, सीट पर बातचीत भी नहीं हो, अभी वो सरकार चलाने में व्यस्त है। लेकिन इधर आप देखिए कि आजसू और बीजेपी और बाकी जो पार्टियाँ हैं वो अपनी तैयारी में लग गई हैं, उनकी जनसभाएं होने लगी है, उनकी बैठक होने लगी है। और हमें लगता है कि ये तीसरा मोर्चा विकल्प बने ना बने, लेकिन जीत और हार में फ़र्क जो है, इम्पैक्ट दोनों डालने वाला है। अलग अलग सीटों पर अलग अलग लोग प्रभाव डालेंगे। अब किसके हिस्से के वोट काटेंगे ये कहना बड़ा मुश्किल है।
सर, जैसा कि आपने कहा कि saryuroy और नीतीश कुमार साथ मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं, तो ये भी एक विकल्प है तीसरे मोर्चे का। इधर jairammahto की पार्टी जो jbkss है वो भी तीसरे मोर्चे का एक विकल्प है। अगर दोनों रहती तो सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका होगा, jairammahto या नीतीश और सरयू की जोड़ी?
हमने जैसे कहा कि हर व्यक्ति अपने अपने क्षेत्रों में एक्टिव है। जिस जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि jairammahto गिरिडीह और आसपास के जो सीटों पर, खासकर आप देख रहे हैं कुर्मी बाहुल्य सीटों पर, जिससे खासा अच्छा खासा जो है आप लोकसभा चुनाव में देखा गया कि उन्होंने ढाई लाख वोट लेकर आया और आँसू के वोट पर काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा। तो कहीं ना कहीं वो एक तरीके से एक क्षेत्र में ये रहे हैं, ये saryuroy यहाँ से विधायक हैं, तो हमें लगता है कि यहाँ जो शहरी सीटों पर वहाँ पर ये फ़र्क पड़ेगा। तो अलग-अलग सीटों पर अलग-अलग लोग, एक पूरे जो नेता हैं उनका इम्पैक्ट अलग-अलग जगहों पर पड़ेगा। एक आदमी का पूरे झारखंड पर नहीं बल्कि सबका समीकरण सब सीटों के साथ अलग-अलग जगहों पर है, तो उसी हिसाब से आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। हालांकि अभी थोड़ा सा, इसलिए कि ये समीकरण जो अभी बन रहे हैं, मीटिंग हो रही है, एक दूसरे से लोग मिल रहे हैं, संभावनाएं हैं, लेकिन ये बहुत अभी अर्ली है, इसलिए कि सीट बंटवारे में जो साथ दिख रहा है हो सकता है वो बिखर जाएगा और जो बिखरा है हो सकता है कि साथ आ जाएगा। आप लोकसभा में देखिए मुकेश सहनी, बिहार में आप देख रहे थे कि वो एनडीए के साथ थे, नीतीश कुमार के साथ थे, लास्ट में उन्हें जगह नहीं मिला तो आरजेडी के साथ, तेजस्वी के साथ आ गए। तो अभी क्या कुछ होगा ये कहना बड़ा मुश्किल है। अभी आप देखिए कि बीजेपी और आजसू के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, इसलिए कि आजसू जिन जिन सीटों पर दावेदारी करेगी, क्या बीजेपी उसे प्रत्याशित घोषित करेगी?
प्रत्याशी घोषित कर दे रही है।
वो चाहेगी कि जिन सीटों पर हमारे विधायक रह चुके हैं उन सीटों को कम से कम हमें लड़ने को मिले। अब बीजेपी क्या उन सीटों को छोड़ने के लिए तैयार है कि नहीं? तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं। उसी तरीके से कांग्रेस और jmm को भी देखने को आपको मिलेगा। हर पार्टी चाहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सीटें लड़ें ताकि हमारी जो है सरकार अगर बने तो हमारी जो भागीदारी और हिस्सेदारी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मिले। तो ये अभी बहुत कुछ देखने को मिलेगा, समीकरण बनेंगे, बिगड़ेंगे, कौन कहाँ ये लड़ेगा। आप 2019 को विधानसभा चुनाव देख लीजिए कि कैसे साथ में थे लोकसभा में और विधानसभा में अलग-अलग हो गए। तो अभी बहुत कुछ होने वाला है और बहुत सारे समीकरण बनेंगे और बिगड़ेंगे, कौन साथ में जाएगा बाहर आएगा वो वक्त बताएगा आपको।
सर, आपने कहा कि समीकरण बदलने वाला है, तो लोकसभा चुनाव में भी हमने देखा कि दल बदल बहुत हुआ। जेपी पटेल भाजपा से कांग्रेस में गए, उसके बाद जो चाईबासा की गीता कोड़ा कांग्रेस से भाजपा में आई। क्या झारखंड में, झारखंड विधानसभा चुनाव में ऐसा कुछ देखने को मिलेगा? अगर मिलेगा तो वो कौन से नेता है जो अभी से तैयारी कर रहे हैं दल बदलने की?
देखिए, विधानसभा चुनाव आप देखिए, चुनाव से पहले दल बदल को इनकार एकदम नहीं किया जा सकता है, इसलिए कि उस समय लोकसभा के समय जो है थोड़ी दिक्कत थी कि छः महीना बचा हुआ। अब तो क्या है कि इनकी पूरी जो है टर्म पूरा हो जाएगा तभी बदलना आसान रहेगा। और चुनाव में हर बार ये होता है, इसलिए कि पार्टी नाराज़गी तो हर तरफ से है, नाराज़गी दोनों तरफ से। आप बीजेपी के अंदर ही देखिए, लोकसभा चुनाव के बाद हर लोकसभा में कुछ कुछ नाराज़ हुए हैं। पार्टी के जब रिव्यू बैठक हो रही थी वो एक दूसरे पर आरोप लगाया गया, मारपीट हुए, हंगामा हुए, तो नाराज़गी है और वो नाराज़गी आपको विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। जिसको जगह नहीं मिलेगा, जिन लोगों का टिकट कटेगा, हमने पहले ही बोला कि वो तीसरे मोर्चे की तरफ जाएंगे और अपना जुगाड़ लगाएंगे, तो ये तो होगा। लेकिन अभी थोड़ी सी ये आपको मेन क्या है कि जो मानसून सत्र होने वाला है इसको हो जाने दीजिए और इसके बाद आपको खेला शुरू हो जाएगा दल बदलने का जो है समीकरण। इसलिए कि इसलिए कि ये हमें लगता है सरकार के लिए आखिरी सत्र होगा, जो कुछ भी सरकार यहाँ पर हो सकता है अपनी बात रख पाए और आगे की घोषणा कर पाए, तो एक काफ़ी महत्वपूर्ण सत्र होगा जो मानसून का सत्र होगा। और इसके बाद जो है आपको दल बदलने की प्रक्रिया में तेज़ी आएगी और लोग जिधर जिसको जिधर जाना होगा उधर आपको जाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो आपको फिर से हम बता दें कि अब झारखंड विधानसभा चुनाव के कुछ ही समय बचे हैं, इसी बीच तीसरे मोर्चे का गठन की तैयारी चल रही है। कौन हो सकता है? एक तरफ jairammahto की नाम आ, jairammahto का नाम आ रहा है, दूसरी तरफ saryuroy, नीतीश कुमार, सूर्य सिंह बेसरा, कई ऐसे नाम हैं जो तीसरे गठन की तैयारी कर रहे हैं। तो इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहे सोशल संवाद। मैं आकाश पोद्दार, जय हिंद।